Hello good evening. आइए देखिए इस क्लास में बताने जा रहे हैं कि preposition में On का इस्तेमाल आप कहाँ कहाँ कर सकते हैं और किस किस सिचुएशन में आप On ka use कर सकते हैं। जो बच्चे पढ़ रहे हैं एट नाइन टेन में, इलेवन ट्वेल्व में और जो लैंग्वेज के क्लासेस ले रहे हैं उन सब के लिए ये बहुत आसान होगा अगर आप इसको समझेंगे तो। देखिए पहले बताइए कि preposition आपको बता रहे हैं कि preposition का इस्तेमाल इन सारे सिचुएशन में किया जाता है। अगर आप ये अच्छे से देख लेंगे तो आपको हमेशा ही आपको याद रहेगा कि preposition में On का इस्तेमाल आप कहाँ पे कर सकते हैं। देखिए जानते हैं पहले फर्स्ट वन नंबर से, बिफोर डेज एंड डेट्स। अगर कोई दिन या कोई डेट आया है, तारीख आया है, तो उसमें आप On use कर सकते हैं। देखिए On थर्सडे, आज का जो डे है वो On थर्सडे है। देखिए उसी तरह आज का जो डेट क्या है, On फोर्टीन्थ नवंबर है। On Christmas डे, इस तरह किसी स्पेशल डे को आप दिखाना चाहेंगे तो आप इसमें On का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए सेकेंड में टू डिनोट सो, डिनोट का अर्थ क्या होता है, so position attached with somebody और समथिंग। अगर किसी के पास में है, किसी के साथ में है तो भी आप कर सकते हैं On. इस तरह on the ceiling, the fan is on the ceiling. देखिए on the table, on the ground, on her nose, on a page, on the left, on the right, on a map, on an island. ये जो देख रहे हैं इसको हम लोग आइलैंड नहीं कहेंगे, इसको हम कहेंगे island. So on an island, on the wall, on the list, on the menu. इस तरह आप On का इस्तेमाल कर सकते हैं। और भी बहुत सारे कंडीशंस हैं। देखिए थर्ड में ये बता रहे हैं आपको, इसमें आप समझेंगे कि अबाउट और टॉपिक और किसी Subject में अगर आप कुछ बात कर रहे हो या कुछ स्पीच दे रहे हो तो आप कर सकते हैं on. The prime minister is speaking on terrorism, she delivers her speech on peace. देखिए उसी तरह with verbs like this situation, अगर आप किसी वर्ब को इस्तेमाल कर रहे हो उसमें किस किस Time में On आता है, तो देखिए कीप On मतलब कंटिन्यू कीजिए, keep on, pass on, live on, move on, rely on यानी कि डिपेंड रहिए, डिपेंड On एक ही होता है, इंसिस्ट On यानी कि फोर्स कीजिए इसको, put on, switch on, turn on, turn on the page, switch on the fan, इस तरह आप यूज कर सकते हो इसमें On का। आगे बढ़ते देखिए बताएंगे आपको फाइव नंबर में। चलिए देखिए आगे बढ़ते हैं फाइव में। देखिए रिफरिंग टू एक्टिविटीज़, अगर किसी एक्टिविटीज़ को दिखाना है तो क्या करेंगे आप, Use of On करेंगे। देखिए they are working on a project, क्या कर रहे हैं, On अ प्रोजेक्ट में वो लोग इन्वॉल्व हैं, On a project.
She is on a diet, वो क्या कर रही है, डाइटिंग में है, तो क्या करना चाहिए, she is on a diet. देखिए आगे बढ़ते हैं सिक्स में, विथ Means ऑफ transportation. अगर आप चल फिर रहे हो या किसी साधन में आप बैठ रहे हो उसमें भी On लगता है। देखिए क्या होता है, On a bicycle, on foot, अगर आप पैदल चल रहे हो तो On फुट। देखिए on a bus, on a ship, on a horse, on a motorcycle, on a rickshaw, इस तरह देखिए On का इस्तेमाल होता है। On a bus, on a plane, on a train, इस तरह आप कर सकते हो जिसके ऊपर आप चल रहे हो या आप, आप यात्रा कर रहे हो। तो देखिए इन सारे Condition में क्या होगा, Use of On का हम लोग इस्तेमाल करेंगे। और अगर जब आप देख लिए हैं तो आपको पता रहेगा कि Use of On आपको इस हर सिचुएशन में होगा। लेकिन एक बात याद रखिएगा, अगर महीना और साल आए, मंथ और ईयर आए, तो आगे वीडियो में हम बना चुके हैं पार्ट वन में कि उसमें इन लगेगा, चाहे वो महीना हो या चाहे वो साल हो। लेकिन अगर डे या डेट्स आया है, तारीख आया है, तो देखिए क्या अगर, अगर डे आ जाएगा, मंथ आ जाएगा, ईयर साथ में आ जाएगा तो On लगेगा, डे आएगा भी On लगेगा, डे और मंथ आया तब भी On लगेगा। ये सारे सिचुएशन आप पढ़िएगा, समझिएगा। अगर आप, आपको और भी किस ग्रामर का टॉपिक्स में वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। Now we go for the next topic.